ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं JANTV और JANTV का खास प्रोग्राम Ek mulakat, और आज हमारे साथ हैं जयपुर की मेयर Jyoti Khandelwal जी। Jyoti जी, दर्शकों की एक जिज्ञासा हो गई, मेरी भी जिज्ञासा है वो, आप मेयर बनी है उसके बाद में लगातार सीईओ बदलते गए, क्या वजह रही इसकी?
मैं इसका जवाब ज़रूर देना चाहूँगी। जहाँ तक सीईओ बदलने की बात है, ये इसके लिए मैं कहना चाहूँ मेयर या निगम की जिम्मेदारी नहीं होती है। सीईओ बदलने का काम राज्य सरकार के स्तर पर, माननीय मुख्यमंत्री जी के स्तर पर किया जाता है। जहाँ तक ये बात आती है कि मेयर से विवाद की बात आए तो मैं कहना चाहूँ, मैंने ललित मेहरा जी के साथ काम किया, मेरे को कभी कोई परेशानी नहीं आई। आरपी जैन साहब के साथ काम किया, मुझे कोई दिक्कत नहीं आई। उसके बाद एमपी स्वामी जी रहे, मुझे कोई दिक्कत नहीं रही। एमपी मीणा जी रहे, मुझे कोई दिक्कत नहीं रही। हमने ऑपरेशन परकोटा जैसे अभियान भी चलाए, अतिक्रमण मुक्त करने की कोशिश भी की, ठेकेदारों ने हम पे दबाव बनाने की कोशिश की, जब हमने करप्शन को दूर करने की कोशिश की, उन्होंने स्ट्राइक की, हमने उन्हें स्ट्राइक्स को फेल भी किया। आरपी जैन साहब के टाइम पे स्ट्राइक्स को फेल किया, एमपी स्वामी जी के टाइम पे ऑपरेशन परकोटा चलाया। लेकिन मैं ये मानती हूँ कि अगर कहीं भी निगम के हित के खिलाफ या जनता के हित के खिलाफ अगर कोई अधिकारी काम करता है और अगर जनप्रतिनिधि बोलता ही नहीं है इस बात को, तो वो जनता ने जो उस पर विश्वास किया है उसके साथ कहीं ना कहीं विश्वासघात करता है। और यही हुआ कि जहाँ-जहाँ मुझे लगा कि ये अधिकारी जो हैं वो जनता के हित की बजाय अपने हित पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहाँ-वहाँ मैंने अधिकारियों के लिए बोला और मुझे लगता है कि ये मेरी जिम्मेदारी बनती थी और मैंने अपनी जिम्मेदारी को निभाया। तो इसलिए ये कहना अगर बाईस वकीलों की नियुक्ति गलत तरीके से हुई तो निश्चित रूप से मुझे बोलना चाहिए था, ये निगम के हित के खिलाफ था, सरकार ने भी इस बात को माना। अगर मैं सीईओ को, अगर मेरे पास जनता आ रही कि सफाई नहीं हो रही और मैं सीईओ को ये कह रही हूँ कि आपको सफाई के लिए रोज़ दौरे करने चाहिए, तो ये जनता के हित की बात है। अगर वो दौरे नहीं करते तो इससे जनता को नुकसान होता है, तो ये मुझे बोलना चाहिए। और ये मैं, यही चीज़ है जो मैं एक जनप्रतिनिधि होने के नाते बोलती हूँ। जहाँ तक सीईओ हटाने की बात है, जैसे मैंने आपको कहा Lalit Mehra, RP Jain, MP Swami, MP Meena ji को हटाने के लिए मैंने नहीं कहा, कभी नहीं कहा। तो ये जो निर्णय है, ये जो सीधे मेरे ऊपर डाले जाते हैं, ये निर्णय माननीय मुख्यमंत्री जी के स्तर पर, राज्य सरकार के स्तर पर लिए जाते हैं और वहाँ के निर्णय को हम स्वीकार करते हैं।
तो मैडम एक चीज़ और बताएं कि आपके सार्वजनिक मंच से आपको अधिकारियों के लिए कहना पड़ा, करप्शन की बात भी आपने उठाई, एक तरह से अच्छी बात भी है कि उजागर आपने किया, दूसरी तरफ अभी भी सीईओ के खिलाफ भी आप बोले, तो क्या लगता है कि सरकार में बात नहीं सुनी जा रही है आपकी?
नहीं, मैं ये कहना चाहूँगी सरकार में जब बात सुनी जा रही है, क्योंकि हमारी सरकार है इसीलिए हम इतना खुल करके बोल पा रहे हैं। शायद ये सरकार अगर विपक्ष की होती तो शायद हमें इतना खुल करके बोलने का अवसर नहीं मिलता।
उन तक अपनी बात पहुंचाने का अवसर नहीं मिलता, जनता तक अपनी बात पहुंचाने का अवसर नहीं मिलता। जहाँ तक मैंने सार्वजनिक मंच पर बोली तो मैंने इसी पीड़ा को, क्योंकि मैं वॉल सिटी में रहती हूँ, मैं जानती हूँ, महसूस करती हूँ, जैसे मैंने अभी भी कहा आपको कि एक गली में अगर एक इलीगल बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट हो जाती है जिसमें कोई पार्किंग की फैसिलिटी नहीं होती है, सेटबैक्स नहीं छोड़े जाते हैं, तो उस पूरे गली और मोहल्ले का उस जगह रहना मुश्किल हो जाता है। इस पीड़ा को मैंने जाना और जब मैंने अधिकारियों को इस पर कार्रवाई करने के लिए कहा तब मुझे लगा कि कहीं ना कहीं इन अधिकारियों की मिलीभगत भी इसमें रही, जिसकी वजह से लगातार कहते रहने के बावजूद मेरी, मैं ये बात कह सकती हूँ बहुत दावे के साथ कि जयपुर में हो रहे किसी भी अवैध निर्माण पर मेरी सिफारिश नहीं है, एक भी अवैध निर्माण पर मेरी सिफारिश नहीं है। तो जब जनप्रतिनिधि की सिफारिश नहीं है तो फिर अधिकारी क्यों नहीं अपनी जिम्मेदारी से काम कर रहा?
ज्योति जी, यहाँ एक सवाल है मेरा कि आपने भी कहा कि जनप्रतिनिधियों की कोई इच्छा नहीं है कि अवैध निर्माण हो, लेकिन लगातार जयपुर के ऐसा कोई कोना नहीं जिसमें अवैध रूप से निर्माण नहीं हो रहा है और हाई कोर्ट को भी इसमें दखल करना पड़ा। आपको मालूम होगा कि ये जो इलीगल जो एक्टिविटीज हो रही हैं उन्हें रोका जाए।
बिल्कुल।
तो ऐसी क्या है कि कोर्ट के दखल के बाद में भी अभी पूरी तरह से कार्रवाई नहीं हो पा रही, एक बात। दूसरा कि अवैध निर्माण रुक सके, क्या इसमें कहीं इच्छा शक्ति की कमी है या अधिकारी जैसे कि आप कह रहे हैं कि वो कहीं ना कहीं उसमें फंसे हुए हैं करप्शन में, या फिर जो जनप्रतिनिधि हैं उनकी बात को तवज्जो नहीं मिल रही है?
मैं इसमें कहना चाहूँगी, निश्चित रूप से हाई कोर्ट ने इस बात को कहा और अगर हाई कोर्ट के, मैंने जब सार्वजनिक मंच की बात की तब भी मैंने यही बात कही थी कि अगर वो हाई कोर्ट के आदेशों तक की पालना नहीं कर सकते तो ऐसे अधिकारी की मिलीभगत साफ तौर पर दिखाई देती है और वो जनता के सामने आनी चाहिए, पता चलना चाहिए जनता को कि हाँ इस तरह के अधिकारी जो है लापरवाही कर रहे हैं। अधिकारियों के निश्चित रूप से इसमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है और उन्हें दृढ़ इच्छा शक्ति से काम करना चाहिए। और जब मैं कह रही हूँ कि मेरी ओर से तो मैं इतनी बड़ी बात कह सकती हूँ कि जयपुर में एक भी अवैध निर्माण पर मेरी सिफारिश नहीं है, तो मेरी ओर से दृढ़ इच्छा शक्ति की कोई कमी नहीं है। लेकिन मेरा ये भी मानना है कि कहीं ना कहीं इन अधिकारियों को जनप्रतिनिधियों का संरक्षण मिलता है जिससे कि इनके हौसले बुलंद होते हैं। तो हम दोनों को समझना पड़ेगा, जनप्रतिनिधियों को जो कि संरक्षण ना दें और अधिकारियों को कि उनको ये जिम्मेदारी दी गई है, उनको जनता के पैसे से ही तनख्वाह मिलती है, जनता का जो पैसा हम टैक्स के माध्यम से लेते हैं वो उन तक तनख्वाह तक पहुंचता है, सैलरी तक पहुंचता है। तो इस जिम्मेदारी को उनको समझना चाहिए, वो जन सेवक हैं, उनको जनता के हित में ही काम करना चाहिए।
मैडम, एक चीज़ बताएं कि पिछले दिनों आप लोगों ने जो राजस्थान में पांच मेयर हैं, आप लोग आप हैं जोधपुर वाले हैं, बीकानेर, अजमेर, कोटा, आप लोगों ने एक मीटिंग की, उसमें कहा कि जितने अधिकार मेयर्स को मिलना चाहिए वो सरकार से नहीं मिले हैं। उसके लिए अभी क्या जो सरकार से कभी मुलाकात हुई, आगे क्या है अभी इसमें पूरी तरह से, क्योंकि जो अभी उसमें आगे कोई ऐसे राइट्स मिले नहीं हैं जो आप पहले थे वही आज हैं, तो क्या कुछ सरकार से वापस बात करेंगे?
माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस बार एक बहुत बड़ा निर्णय लिया।
उन्होंने सीधे निर्वाचन प्रक्रिया के तहत मेयर का चुनाव करवाया। ये एक बहुत बड़ा निर्णय था क्योंकि सीधे जनता द्वारा जनप्रतिनिधि चुन करके आता है तो उसके अपेक्षाएं, उससे जिम्मेदारियां बन जाती, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं जनता की। और जब इतनी बड़ी जिम्मेदारी जब बनती है जिसमें दो एमपी का क्षेत्र आए, दस एमएलए का क्षेत्र आए, तो निश्चित रूप से अगर हमको अधिकार नहीं मिलेंगे तो हम उस तरह से जिम्मेदारियों को भी पूरा करने में कहीं ना कहीं अपने आप को में कमी महसूस करते हैं। और ये सभी मेयर्स की यही भावना थी। निश्चित रूप से अगर हम निगम हित के बारे में सोचते हैं, हम निगम के प्रतिनिधि हैं, तो हमको ये अपने अधिकारों के बारे में भी बोलना चाहिए। अगर हम नहीं बोलते तो फिर मैं कहना चाहूँगी कि कहीं ना कहीं हम अपनी संस्था की हित की बात नहीं कर रहे हैं। तो हमने सरकार तक ये बात पहुँचाई है। सरकार से हमारी माननीय मंत्री जी से भी बात हुई है, माननीय मुख्यमंत्री जी से भी इस बारे में बात हुई है। और मुझे जिस तरह से माननीय मुख्यमंत्री जी राजीव गांधी जी का जो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट को लेकर के जो एक सपना था, उसकी उन्होंने शुरुआत की इस डायरेक्ट इलेक्शन के माध्यम से। मुझे उम्मीद है कि आगे आने वाले समय में हमारे इस बात को भी इतनी ही गंभीरता से लेकर के यहाँ भी अधिकारों में जो है वृद्धि की जाएगी, जिससे हम जनता की अपेक्षाओं पर जो है खरे उतर सकें।
ज्योति, समय वैसे पूरा होने को है, दो छोटे छोटे से सवाल मेरे हैं। एक सवाल ये है कि ज्योति जी पार्षद बनी, पार्षद से मेयर के मुकाम तक पहुंची, अगला स्टेप क्या होगा?
जब मैं पार्षद थी तब मैंने अगला स्टेप नहीं सोचा था, आज मैं मेयर हूँ तब भी मैंने अगला स्टेप नहीं सोचा है। लेकिन मेरी ये बात मैं आपको बिल्कुल जनता के सामने स्पष्ट कर देना चाहती हूँ कि मुझे ये जो अवसर मिला है और इसमें जो मैंने एक मुहिम शुरू की है जयपुर को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने की, अधिकारियों को जिम्मेदारी तय करने की और भ्रष्टाचार को कम करने की, इस मुहिम में मैं इतनी ही दृढ़ इच्छा शक्ति से आगे चलती रहूँगी और मेरे कदम जनता को पीछे होते हुए नहीं मिलेंगे। मैं ये विश्वास भी दिला सकती हूँ। और चाहे मुझे मुझे बहुत ज़्यादा चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, शायद कई बार बहुत स्तरहीन राजनीति का शिकार होना पड़ता है, एक विषम परिस्थितियों में मुझे विषम विपक्ष का बोर्ड मिला है, उसकी भी स्तरहीन राजनीति मुझे बहुत बार बर्दाश्त करनी पड़ती है। कई बार तो व्यक्तिगत और चारित्रिक रूप से भी लांछन लगाने का जो प्रयास किया जाता है, महिला विरोधी जो एक माहौल नगर निगम में जो बनाया गया है, उसके चुनौतियाँ जो हैं वो बहुत बड़ी हैं सामने, लेकिन मेरे कदम जो हैं वो पीछे नहीं हटेंगे।
ज्योति जी, एक आखिर सवाल है मेरा। आप महिला भी हैं, पारिवारिक जिम्मेदारियां भी होती हैं और राजनीति के महत्वपूर्ण पद महत्वपूर्ण पद पे भी हैं। परिवार के साथ और राजनीति का किस तरह से एडजस्टमेंट करते हैं?
आ, मेरे को बहुत ज़्यादा इस काम में मुश्किल नहीं आई क्योंकि मुझे परिवार का पूरा सहयोग था। मैं ऐसा कहना चाहूँ कि मैं परिवार की वजह से, मेरे हस्बैंड की वजह से जो है मैं राजनीति में आई हूँ और उनका हर कदम पे सहयोग मिलता है। जैसे मैंने अभी भी आपको कहा कि एक महिला विरोधी वातावरण जिस तरह से बीजेपी द्वारा वहाँ बनाया गया कि अगर आप उनके काम में अगर कोई दोष नहीं निकाल पा रहे तो व्यक्तिगत आरोप लगा दो, चारित्रिक लांछन लगा दो, इस तरह से अब किया गया तो मुझे मेरे परिवार से ही संबल मिला, मुझे परिवार से ही एक सहयोग मिला कि नहीं मजबूती से काम करो। तो इसलिए मुझे कभी इस तरह के समन्वय में कभी कोई दिक्कत जो है परिवार और राजनीति को लेकर के नहीं आई।
समय सीमा को ध्यान में रखते हुए है ek mulakat को देंगे हम यहीं पे विराम। ज्योति जी के साथ चर्चा और लंबी हो सकती थी, लेकिन समय का ध्यान रखना पड़ेगा। और ज्योति जी से बात हुई हमारी व्यक्तिगत उनके जीवन से लेकर के राजनीतिक सफर तक। ज्योति जी, आप हमारे दर्शकों से मुखातिब हुई, आप हमारे स्टूडियो पधारी, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
अब मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।